Hey everyone, welcome back to my YouTube channel. I am Pallavi Bisen, second year MBBS student from Government Medical College Shahdol. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सेकेंड राउंड की जो काउंसलिंग होने वाली है उसकी पूरी डिटेल स्टेप वाइज एक्सप्लेनेशन करूंगी आप लोगों को कि choice filling किस तरह से करवानी है, चॉइस लॉकिंग किस तरह से करनी है और सेकेंड राउंड में कितनी फ़ीस आप लोगों को लगेगी, सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आपको ऑनलाइन choice filling और चॉइस लॉकिंग के लिए आप लोगों को D M E M P online dot G O V dot in के पोर्टल पे आप लोगों को अपनी आईडी और पासवर्ड डाल करके आप लोगों को क्या करना है, लॉगिन कर लेना है। जब आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा choice filling का, आपको उस पर क्लिक कर लेना है। choice filling के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन सिलेक्ट करना होगा, ओनली गवर्नमेंट कॉलेज की choice filling करवाना है तो गवर्नमेंट के लिए ऑप्शन सिलेक्ट करना पड़ेगा, और अगर गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों की choice filling करवाना चाहते हैं तो आपको उस ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आप लोगों को फ़ी पे करनी पड़ेगी, मतलब pay the fee as per selection of option. मतलब अगर आपने सिर्फ गवर्नमेंट के लिए choice filling करवाए हैं तो उसके लिए जितना अमाउंट पे करना है वो आपको करना पड़ेगा, और सिर्फ प्राइवेट के लिए करवाना चाहते हैं या प्राइवेट गवर्नमेंट दोनों के लिए तो उसके लिए जितनी फ़ी देनी है वो आपको पे करना पड़ेगा। अब कितनी फ़ी देनी है वो मैं अभी आप लोगों को बताती हूँ। देखिए, अब ऐसे स्टूडेंट जो जो अपग्रेड करवा रहे हैं और ऐसे स्टूडेंट जिन्हें फ्रेश अलॉटमेंट हो रहा है, दोनों के लिए फ़ी अलग है। ऐसे स्टूडेंट जो अपग्रेड करा रहे हैं, मतलब राउंड वन में इन्हें कोई ना कोई कॉलेज मिला है, मतलब या तो प्राइवेट मिला है या तो गवर्नमेंट मिला है। अगर इन्हें गवर्नमेंट मिला है राउंड वन में तो इन्हें इन्होंने फोर्टीन के ऑलरेडी जमा कर दिया है कॉशन मनी के फॉर्म में, और अगर इन्हें प्राइवेट मिला होगा तो इन्होंने पच्चीस हज़ार जमा कर दिए हैं कॉशन मनी के फॉर्म में। अब ये दोनों स्टूडेंट जिन्हें गवर्नमेंट मिला है या जिन्हें प्राइवेट मिला है, ये ओनली गवर्नमेंट की choice filling करना चाहते हैं। अब देखिए, क्योंकि गवर्नमेंट की choice filling के लिए अनरिजर्व कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उन्हें दस हज़ार रुपये देना होता है, बट क्योंकि ये ऑलरेडी राउंड वन में पैसे दे चुके हैं तो इन्हें क्या करना है, इन्हें कोई भी अमाउंट नहीं देना है। सिमिलरली ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट को भी अगर वो सिर्फ गवर्नमेंट की choice filling करवा रहे हैं उन्हें कोई अमाउंट नहीं देना है। ठीक है, तो ये हमने बात करी जिन्हें कॉलेज मिल चुका है उन स्टूडेंट की, और वो सिर्फ गवर्नमेंट की choice filling करवा रहे हैं। मान लें ऐसे स्टूडेंट जो फ्रेश अलॉटमेंट है, जिन्हें अभी तक कॉलेज नहीं मिला है, वो फ्रेश, अगर वो ओनली गवर्नमेंट की choice filling करवा रहे हैं अनरिजर्व कैटेगरी से हैं इन्हें दस हज़ार रुपये देना पड़ेगा। Reserve category like OBC, ST, SC category के स्टूडेंट इन्हें पाँच हज़ार देना पड़ेगा, ओनली गवर्नमेंट की choice filling. लेकिन अगर ये प्राइवेट गवर्नमेंट दोनों की choice filling करवा रहे हैं साथ में, या सिर्फ प्राइवेट की भी करा रहे हैं, तो इन्हें एक लाख रुपए देना पड़ेगा प्राइवेट की choice filling में, अगर ये फ्रेश अलॉटमेंट वाले स्टूडेंट है। अब हम बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट जो अपग्रेड करवाने वाले हैं, बट अपग्रेड करवाने के साथ साथ ये प्राइवेट की choice filling करवाना चाहते हैं। ये मैंने ओनली गवर्नमेंट का बताया था, ये प्राइवेट की choice filling करवाना चाहते हैं। तो देखिए प्राइवेट की करवाना चाहते हैं बट ऑलरेडी क्योंकि ये पच्चीस हज़ार दे चुके हैं, सेवेंटी फाइव थाउजेंड इन्हें बस देना पड़ेगा। आप लोगों को क्लियर है? चलिए अब आप लोगों को पूरी स्टेप्स एक्सप्लेन कर देती हूँ। एक तो आप कंटिन्यू, एक तो फुल पेमेंट करेंगे और दूसरा है पार्ट पेमेंट। अगर आप पार्ट पेमेंट में करना चाहते हैं तो आप कुछ अमाउंट पे करेंगे, फिर उसके बाद कंटिन्यू पे प्रेस करेंगे तो आप लोगों को वापस से कैंडिडेट का कैंडिडेट प्रोफाइल पेज ओपन हो जाएगा और उसमें आपको रिमेनिंग फ़ी पे करने का ऑप्शन आएगा। आप नेक्स्ट डे, दो दिन बाद जब भी आप बची हुई फ़ी पे करना चाहते हैं आप पे कर सकते हैं और फिर आप वापस से इस स्टेप से कंटिन्यू हो जाएगा। उसके बाद जैसे आपका फ़ी पेमेंट हो गया, after payment press continue, redirect to candidate profile home page for the choice filling. अब आपका पेमेंट कंप्लीट होने के बाद आपको choice filling के लिए ऑप्शन आ जाएगा। Click on the choice filling on candidate login. आपको कैंडिडेट लॉगिन पे जाके choice filling चूज करना है। Choice filling page will be displayed for fill your choices. Lock your choice through submitting O T P. आपको एक ओ टी पी आएगा, उससे आपको आप अपनी लॉक करना है चॉइस और उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, प्रिंट आउट निकलवा देना है अपनी choice filling जो आपने लॉक की है। उसके बाद आपका ये कंप्लीट हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं एडिट करना अपनी चॉइस को, तो आप जो जितनी गिवन डेट है आपकी choice filling की, उस डेट के बीच में एडिट choice filling पे जा कर के एडिट करवा सकते हैं। ओके, तो आ, मैं सारी स्टेप्स आप लोगों को सेकेंड राउंड काउंसलिंग की बता चुकी हूँ, फ़ी पेमेंट बता चुकी हूँ। I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छे से समझ आया होगा। Thank you so much for watching this video. Bye bye, take care.